तो यहाँ पर हमारे पास फिर से दो inequalities हैं। एक है three y plus seven is less than two y और दूसरी है four y plus eight is greater than minus forty eight. और हमें सॉल्व करना है y के लिए। पर यहाँ पर एक चीज़ ध्यान देने वाली ये है, यहाँ पर एक एंड लिखा हुआ है। इस एंड का मतलब ये है कि मेरा जो y आएगा, जो y मैं ढूंढ रहा हूँ, वो इस इनइक्वालिटी को तो सेटिस्फाई करेगा ही एंड इस वाली को भी करेगा। तो चलो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करते हैं, इस बात का ध्यान रखते हुए कि यहाँ पर हमारे पास ये एंड है, यानी कि मुझे ऐसे सोल्यूशन देखने हैं जो इन दोनों inequalities को सेटिस्फाई करें। तो पहली वाली इनइक्वालिटी देखते हैं पहले। यह है three y plus seven is less than two y. यहाँ पर अगर मुझे y के लिए सॉल्व करना है तो मुझे इस टू वाई को यहाँ से हटाना पड़ेगा, ये दोनों जगह पर y है। इसके लिए मुझे दोनों साइड से टू वाई सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा। तो चलो वो करते हैं। यहाँ है माइनस टू वाई, यहाँ पर भी माइनस टू वाई, और क्योंकि दोनों साइड मैंने सेम चीज़ सब्ट्रैक्ट की है तो इनइक्वालिटी पे फर्क नहीं पड़ेगा। तो यानी कि ये हो गया मेरे पास, यहाँ पर लिखा हुआ है three y minus two y, तो ये हो जाएगा मेरा थ्री माइनस टू वन, यानी कि ये बचेगा सिर्फ वाई। यहाँ पर नीचे आ गया सेवन, जिसको मैंने छेड़ा नहीं है, ये लेस देन, और two y minus two y, तो यहाँ पर कुछ भी नहीं बचेगा, ये कैंसिल आउट, तो ये बचेगा जीरो। अब मेरे पास है y plus seven is less than zero, तो मुझे इस सेवन को यहाँ से हटाना है। मैं दोनों साइड सेवन सब्ट्रैक्ट करता हूँ, माइनस सेवन माइनस सेवन, और क्योंकि मैंने सेम नंबर से सब्ट्रैक्ट किया है तो मेरी इनइक्वालिटी चेंज नहीं होगी। ये यहाँ पर बचेगा मेरा y plus seven minus seven cut गया, is less than zero minus seven, ये हो जाएगा मेरा माइनस सेवन। तो ये हो गया मेरा पहली इनइक्वालिटी का सोल्यूशन, यानी कि y जो है वो माइनस सेवन से छोटा होना चाहिए। अब देखते हैं दूसरी इनइक्वालिटी को। यहाँ पर लिखा है four y plus eight is greater than minus forty eight. यहाँ पर मुझे इस y के लिए अगर सॉल्व करना है तो यहाँ से ये एट हटाना पड़ेगा। उसके लिए मैं दोनों साइड से एट सब्ट्रैक्ट करता हूँ। अगर मैंने वो किया तो ये हो जाएगा, ये हो जाएगा माइनस एट, यहाँ भी माइनस एट, तो ये लेफ्ट साइड बचेगी मेरी फोर वाई के फोर वाई, और ये प्लस एट माइनस एट ये कैंसिल आउट हो गया। यहाँ बचता है मेरे पास ग्रेटर देन का साइन, क्योंकि मैंने सेम चीज़ सब्ट्रैक्ट की है तो साइन चेंज नहीं होगा। और ये है minus forty eight minus eight, तो ये बचेगा मेरा माइनस फोर्टी एट और एट हो गया fifty six, minus fifty six. इसको और सॉल्व करने के लिए मुझे यहाँ से ये फोर हटाना पड़ेगा। इस फोर को हटाने के लिए दोनों साइड फोर से डिवाइड करना पड़ेगा। तो चलो वो करते हैं, दोनों साइड फोर से डिवाइड करते हैं। और हमें पता है कि फोर हमारा जो है ये पॉजिटिव नंबर है। पॉजिटिव नंबर से अगर मैं डिवाइड करूंगा या मल्टीप्लाई करूंगा तो इनइक्वालिटी पे चेंज नहीं आएगा। तो इनइक्वालिटी मेरी एज इट इज, इसको मैं ऐसे ग्रेटर देन लिख देता हूँ। यहाँ से फोर फोर से कैंसिल आउट, यहाँ बचा मेरा y, यहाँ है फिफ्टी सिक्स और यहाँ है फोर। फिफ्टी सिक्स फोर से डिविजिबल होता है। अगर मैं डिवाइड करने की कोशिश करूँ तो ये कटेगा फोर से वन और ये कटेगा फोर से वन, वन और सिक्स फोर, यानी कि इस साइड लिखा हुआ है माइनस फोर्टीन। तो दूसरी इनइक्वालिटी कहती है मेरा y माइनस फोर्टीन से बड़ा होगा। और इस एंड को अब यहाँ पर नीचे उतारते हैं, ये जो मेन प्लेयर है हमारा इस वीडियो का, ये है एंड।
ये एंड कहता है कि मेरा y माइनस सेवन से छोटा होना चाहिए एंड माइनस फोर्टीन से बड़ा होना चाहिए। इन दोनों को सेटिस्फाई करना चाहिए। तो इस चीज़ को अगर मैं नंबर लाइन पे बनाना चाहूँ तो ये मेरी नंबर लाइन यहाँ मैंने बनाई, ये नंबर लाइन बनाई मैंने। यहाँ पर कहीं मैं ज़ीरो से शुरू करता हूँ, ज़ीरो, तो एक दो तीन चार पाँच छः सात, ये हो गया मेरा माइनस सेवन, और एक दो तीन चार पाँच छः सात, ये हो गया माइनस फोर्टीन। ऐसे आगे नंबर चलते जाएंगे। तो पहली वाली कहती है, इसको मैं इस कलर से करता हूँ, पहली वाली कहती है कि सात से छोटा नंबर लेना है, तो ये रहा सात, सॉरी माइनस सात से छोटा नंबर लेना है, तो यह माइनस सात, माइनस सात इंक्लूड नहीं करना, इसको मैंने ओपन कर दिया और इसे छोटा नंबर, यानी कि इस साइड जितने भी नंबर हैं वो सारे आएंगे। ये कह रहा है कि इससे छोटा कोई भी नंबर लो मेरा काम चलेगा। माइनस फोर्टीन से छोटा भी लो मेरे को कोई दिक्कत नहीं है, माइनस फोर्टीन लो कोई दिक्कत नहीं है, माइनस टू थाउजेंड लो मुझे कोई दिक्कत नहीं है, minus thirteen point seven seven लो मुझे कोई दिक्कत नहीं है। ये तो कह रहा है मुझे बस माइनस सेवन से छोटा नंबर ला के दो। अब देखते हैं दूसरा क्या कह रहा है। इसको मैं दूसरे कलर से करता हूँ, पर मैं कोई लाइट कलर लेता हूँ। ये कहता है माइनस फोर्टीन से बड़ा नंबर लो, तो ये है माइनस फोर्टीन, इसको इंक्लूड नहीं करना। माइनस फोर्टीन से बड़ा नंबर लो तो ये माइनस फोर्टीन से राइट साइड में चलता जाएगा। ये सारे नंबर्स लो, माइनस सेवन भी लो, माइनस सेवन से बड़ा भी लो, यहाँ पर सारे नंबर्स ज़ीरो भी लो और टू थाउजेंड, सेवन थाउजेंड सारे नंबर लो। तो एक कह रहा है कि ऑरेंज वाली लाइन पे आओ, एक कह रहा है कि पिंक वाली लाइन पे आओ, और दोनों में लड़ाई चल रही है। जो एक्चुअली काम मुझे करना है, सॉल्व फॉर वाई जो मुझे करना है, वो कह रहा है कि दोनों का कहना मानो, इस पिंक वाली का भी मानो और इस ऑरेंज वाली का भी मानो। यहाँ पर एंड लिखा हुआ है, तो एंड का मतलब हुआ कि मुझे इन दोनों का कहना मानना है, यानी कि मुझे वो नंबर्स देखने जो दोनों लाइंस पे हैं, जो पिंक पे भी हैं और जो ऑरेंज पे भी हैं। तो ऐसे कौन से नंबर्स हैं जो पिंक और ऑरेंज दोनों पे हैं, हमें वो पता लगाने हैं। तो अगर मैं इस साइड देखूँ माइनस सेवन से यहाँ पर, तो ये सिर्फ ऑरेंज पे है, तो ये तो मुझे नहीं चाहिए। यहाँ पर पिंक वाली बात जो है वो गलत हो जाती है, जो पिंक वाली लाइन है उसके नंबर्स इस पर नहीं है। वैसे ही अगर मैं माइनस फोर्टीन के इस साइड देखूँ तो यहाँ पर ऑरेंज वाली लाइन नहीं है, तो ये भी बात गलत हो जाती है। इस माइनस फोर्टीन और माइनस सेवन के बीच में जितने भी नंबर्स हैं, ये ये जो चीज़ है, यहाँ पर पिंक भी है और ऑरेंज भी है। यहाँ पर कोई भी जो नंबर है वो इसकी बात भी मानेगा और इसकी बात भी मानेगा, यानी कि वो इस इनइक्वालिटी को सेटिस्फाई भी करेगा और इसको भी करेगा। तो यहाँ पर मैं बोल सकता हूँ कि जो मेरा एक्चुअल सोल्यूशन है इस क्वेश्चन का, वो माइनस फोर्टीन और माइनस सेवन के बीच में लाई करेगा। अब यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान रखना है कि माइनस फोर्टीन और माइनस सेवन लेना है कि नहीं लेना है। तो माइनस सेवन और माइनस फोर्टीन ये जो नंबर्स हैं, ये यहाँ पर क्योंकि इक्वल टू का साइन नहीं है तो ये इंक्लूडेड नहीं है, यानी कि मैं इन दोनों नंबर्स को नहीं ले सकता। तो जो मेरा सोल्यूशन है वो माइनस फोर्टीन से, वो जो मेरा एक्चुअल वाई है जो मुझे निकालना है वो माइनस फोर्टीन से शुरू होगा। मैं लिख सकता हूँ माइनस फोर्टीन से शुरू होगा और ये चलेगा माइनस सेवन तक। ये मेरा सोल्यूशन होगा। इस डबल इनइक्वालिटी से मैं इसके सोल्यूशन को लिख सकता हूँ। माइनस फोर्टीन से माइनस सेवन के बीच में अगर कोई नंबर लोगे तो वो मेरे इस इसका सोल्यूशन होगा।
इसको अगर मैं सेट फॉर्म में लिखना चाहूँ, अगर मुझे वैसे लिखना हो ब्रैकेट बना के तो मैं लिख सकता हूँ कि ये मेरा माइनस फोर्टीन है और ये मेरा माइनस सेवन है। तो माइनस फोर्टीन से माइनस सेवन तक कोई भी नंबर ले लो। इसमें माइनस फोर्टीन भी नहीं लेना तो यहाँ ओपन कर दिया और माइनस सेवन भी नहीं लेना तो यहाँ भी ओपन कर दिया। तो सोल्यूशन को मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ। अब मैं चाहूँगा कि तुम कुछ वैल्यूज़ डाल के इस सोल्यूशन को चेक करने की कोशिश करो। क्या जो मैं बोल रहा हूँ बात सही है या नहीं है? चलो मैं भी तुम्हारे साथ सॉल्व करने की कोशिश करता हूँ। पहले हम एक काम करते हैं, इस ज़ीरो को लेते हैं, क्योंकि सबसे फेवरेट नंबर मेरा ज़ीरो ही है तो मैं ज़ीरो से शुरू करता हूँ। ज़ीरो हमारा ऑरेंज वाली बात मान रहा है, लेकिन पिंक वाली बात नहीं मान रहा है। चलो इसको चेक करके देखते हैं। ज़ीरो अगर मैं इसमें डालूँ तो ये है थ्री इंटू ज़ीरो यानी कि ज़ीरो प्लस सेवन यानी कि ये कहेगा मेरे पास seven is less than two into zero यानी कि zero. Seven is less than zero तो ये तो गलत है, सेवन तो ज़ीरो से बड़ा है। जब ये पहली वाले की बात नहीं मान रहा तो मैं दूसरे में चेक करके क्यों देखूँ? मुझे तो ऐसी चीज़ें चाहिए, मुझे तो ऐसे वाई चाहिए जो दोनों की बात माने। तो ज़ीरो तो मेरा सरासर गलत हो गया। अब ऐसी कोई वैल्यू लेते हैं यहाँ पर, जैसे माइनस फोर्टीन के इस साइड अगर मैं कोई नंबर लूँ, मान लेते हैं माइनस ट्वेंटी लेता हूँ। माइनस ट्वेंटी में काम करता हूँ, मैं इस वाली में डालता हूँ, क्योंकि मुझे पता है ये पिंक वाली बात तो मानेगा ही, मैं ऑरेंज वाली में डालने की कोशिश करता हूँ। तो माइनस ट्वेंटी जब मैं इसमें डालूँगा तो ये हो जाएगा फोर इंटू माइनस ट्वेंटी, ये हो जाएगा माइनस एट्टी, क्योंकि four into minus twenty minus eighty होता है, plus eight is greater than minus forty eight. और इसको मैं सिंप्लीफाई करूँ तो ये लिखा हुआ है माइनस एट्टी प्लस एट, यानी कि ये है minus seventy two, minus seventy two is greater than minus forty eight. Minus seventy two minus forty eight से बड़ा बता रहा है ये तो, लेकिन माइनस सेवेंटी टू तो माइनस फोर्टी एट से छोटा होता है, तो ये बात गलत है। यानी कि माइनस फोर्टीन से इस साइड अगर मैं कोई नंबर लूँगा, जैसे मैंने यहाँ पर माइनस ट्वेंटी लिया, कहीं माइनस ट्वेंटी होगा, तो वो मुझे ये वाली इनइक्वालिटी को गलत बता देगा, तो वो इस इनइक्वालिटी का सोल्यूशन नहीं है। और मुझे चाहिए ऐसे नंबर जो इन दोनों के सोल्यूशन है। अब एक काम करते हैं, फाइनली इन दोनों के बीच में कोई नंबर लेते हैं। जैसे माइनस फोर्टीन और माइनस सेवन के बीच में कोई नंबर लेता हूँ मैं, मान लेते हैं माइनस टेन लिया मैंने, माइनस टेन डालने की कोशिश करता हूँ। तो माइनस टेन अगर मैं पहली वाले में डालूँ, मैं इसको यहाँ से साफ करता हूँ थोड़ा, ये मैंने यहाँ से हटाया। माइनस टेन अगर मैं पहली वाले में डालूंगा तो ये हो जाएगा थ्री इंटू माइनस टेन, यानी कि ये हो जाएगा minus thirty, three into ten होता है थर्टी और माइनस साइन के साथ माइनस थर्टी हो गया, plus seven is less than two into minus ten, यानी कि माइनस ट्वेंटी। ये बोल रहा है माइनस थर्टी प्लस सेवन, यानी कि minus twenty three is less than minus twenty, ये तो सही है, minus twenty three minus twenty से छोटा होता है। अब माइनस टेन को इस इनइक्वालिटी में डाल के देखते हैं, तो यहाँ पर अगर मैं डालूं तो ये हो जाएगा फोर इंटू माइनस टेन, यानी कि minus forty plus eight is greater than minus forty eight. तो ये है माइनस फोर्टी प्लस एट, इसको मैं अगर ऐड करूँ एट इसमें तो माइनस फोर्टी में एट ऐड हो जाएगा, ये हो जाएगा minus thirty two is greater than minus forty eight. तो minus thirty two minus forty eight से बड़ा होता है क्या? हाँ बड़ा होता है। तो यानी कि ये इसको भी सेटिस्फाई कर रहा है। तो यानी कि इसके बीच में कोई नंबर लोगे तो वो दोनों इनइक्वालिटी को सेटिस्फाई करेगा और वही मुझे चाहिए।
इसका मतलब जो मैंने सोल्यूशन निकाला माइनस फोर्टीन से माइनस सेवन के बीच में जो मेरे y हैं, वो मेरा सही सोल्यूशन है, वो इन दोनों को सेटिस्फाई कर रहा है। तो यहाँ पर हम एंड की इंपॉर्टेंस समझ सकते हैं। एंड का मतलब बेसिकली ये हुआ कि हमें दो इनइक्वालिटी सॉल्व करनी है और हमें वो सोल्यूशन रिपोर्ट करना है जिसके लिए ये इनइक्वालिटी भी सही हो और ये भी सही हो।